हेलो एवरीवन, और कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे हो और अपनी लाइफ में बहुत सारा फन कर रहे हो। देखो यार, मेरे को पता है कि आपको कुछ ना कुछ ऐसे तरीके, टिप्स और ट्रिक्स चाहिए कि आप अपने डे टू डे लाइफ को इम्प्रूव कर सको। जो भी आप डेली की गलतियां करते हो वो ना करो। तो बच्चा लोग, मैं आपका अपना physics buddy from CBSE special channel आपके लिए लेकर आया हूँ तीन ऐसी इंपॉर्टेंट मेन ट्रिक्स जिससे आपकी डेली लाइफ में इंप्रूवमेंट आएगी। और इंप्रूवमेंट आएगी भाई ऐसी वाली कि बस क्या बात। आहा, कहने का मतलब है कि आपको लगेगा कि यार ये सारे तरीके हमें पता तो थे, बट अप्लाई कैसे करने हैं उनको देखने के लिए इस वीडियो को एंड तक देखें। ज़्यादा लंबी कोई वीडियो नहीं है, ज़्यादा ज्ञान नहीं पेलने वाला हूं मैं इसमें, बहुत लिमिटेड ज्ञान मिलेगा आपको। बट वो जो ज्ञान है जैसे ही आप अपनी लाइफ में, डे टू डे लाइफ में अप्लाई करोगे तो आपको रियलाइज होगा कि yes it can be change, it can be beautiful. और आप जिसके भी आइडियल मानते हो या जिससे भी देखते हो कि अपने आप को कंपेयर करते हो, तो वो कंपैरिजन बंद करके ये चीज करो, आपकी लाइफ में भी बहुत सारी अच्छी अच्छी चीजें होंगी। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो बच्चा लोग, अब सबसे मेन ती, तीन चीज मैंने लिखी है इसमें, वो तीन चीज हर एक बच्चा रिलेट करेगा, चाहे वो नाइन्थ का बच्चा हो, टेंथ का बच्चा, इलेवन ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन। इवन मैंने ये अपने सेल्फ एक्सपीरियंस से बता रहा हूं मैं आपको कि एंड तक, अपने पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट करने तक मेरा भी यही हाल था। फिर मैंने सोचा समझा यार कि देखो ऐसे तो लाइफ नहीं चलेगी, ये तीन मेन चीज़ें तो बतानी ही है बच्चों को। ये इन तीन चीज़ों में बहुत सारी चीज़ें इंटरलिंक है। ये सिर्फ तीन चीज़ें कहने के लिए, सुनने के लिए है या सिर्फ लिखने के पॉइंट ऑफ व्यू से है, बट इन तीन चीज़ों में आपका बहुत सारा चीज़ छुपा हुआ है, बहुत सारी चीज़ें सॉर्टेड हो जाएंगी, सॉर्टेड हो जाएंगी और सॉर्टेड मैं करवा दूंगा इसी वीडियो में। तो आपको क्या करना है कि बस इस वीडियो को अच्छे से ध्यान से देखना है, अपने अपने इंडिविजुअल तरीके से उसको नोटेड डाउन कर लेना है, लिखना है। जो भी आपकी अपनी अपनी कमियां हैं जो आप इस वीडियो से रिलेट कर पाते हो कि यार ये ट्रिक या ये टिप्स तो मेरे को बहुत ज़्यादा जल्दी अप्लाई करनी है, तो वो अपनी लाइफ में अप्लाई कर लेनी है। तो देखो बच्चों, जैसे इस वीडियो में इस पेज पे लिखा है three things that can change your life. Obviously ये तीन चीजें हैं, मेन तीन चीजें हैं, बाकी इन तीन चीजों से बहुत सारी चीजें निकल के आती हैं। तो इन तीन चीजों को आप जैसे ही फॉलो करोगे तो ऑटोमेटिकली आपको देखने को मिलेगा कि भाई ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ईच पर्सपेक्टिव से जुड़ी हुई है। तो देखो जैसे आपको देखने को मिल रहा है, इसमें सबसे पहली चीज क्या है, सबसे पहली चीज क्या रखी है कि figure out your sleeping schedule. आप किसी भी आइडियल से, जो आपका आइडियल हो स्पोर्ट्स में या फिर डांस में या फिर पढ़ाई में या फिर ईटीसी किसी भी एक्सेप्शनल फील्ड में आप जाके देख लो, अगर उसकी स्लीपिंग शेड्यूल अच्छी नहीं है, स्लीपिंग शेड्यूल जरूरी नहीं है कि आप डेली डेली जो हम, हम पेरेंट्स, हमारे पेरेंट्स बोलते हैं या जो सिबलिंग्स या एल्डर्स बोलते हैं कि रात के दस बजे सो जाओ, बारह बजे सो जाओ, छह बजे उठ जाओ, नहीं। स्लीपिंग शेड्यूल से मेरा यहाँ पे मतलब ये है बच्चा लोग कि आपको क्या करना है कि आपको अच्छी नींद लेनी है, एटलीस्ट सात से आठ घंटे की नींद लेनी ही लेनी है, क्योंकि हमारी बॉडी को फिजिकली वो नींद, वो रेस्ट रिक्वायर्ड होता है। अगर आप उतना रेस्ट प्रॉपर नहीं करोगे तो आप अपने डेली लाइफ में ग्रो नहीं कर पाओगे, इंप्रूव नहीं कर पाओगे। आप जो भी X Y Z X Y Z जो भी चीजें कर रहे हो उसमें आपका कंसंट्रेशन नहीं रहेगा, फोकस नहीं रहेगा और आप टायर्ड फील करोगे थ्रू आउट द डे. कई बार क्या होता है कि हम लास्ट के दिनों में ज्यादा मेहनत करने के लिए कम सोने लग जाते हैं, अपना स्लीपिंग शेड्यूल बिगाड़ देते हैं और वो धीरे धीरे इतना बिगड़ जाता है कि वो सुधर ही नहीं पाता है। तो सबसे मेन चीज क्या करनी है बच्चों लोग कि अपना फिगर आउट करना है स्लीपिंग शेड्यूल। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है। आप देखो, आपको अपने हिसाब से देखना है कि अगर आप रात के 10 बजे फ्री होते हो अपने वर्क से, काम से, थोड़ा सा अप, अपना एंटरटेनमेंट करो कि कोई भी मूवी देखो, नॉवेल पढ़ो, बुक पढ़ो, कुछ भी करो। अगर आप 2 बजे सो रहे हो तो 8 बजे से पहले तो उठो ही मत, एटलीस्ट 6 घंटे तो सोना ही है। तो ये जो पॉइंट है बच्चा लोग, यहाँ पे ये क्या है मैं लिख देता हूं आपके लिए कि at least six hour sleep, six hours sleep. और स्टूडेंट लाइफ में तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। क्यों इंपॉर्टेंट हो जाती है स्टूडेंट लाइफ में बच्चों लोग ये वाली बात? क्योंकि देखो स्टूडेंट लाइफ में होता क्या है कि 6 घंटे की अगर आपने स्लीप नहीं ली है, एटलीस्ट बोल रहा हूं मैं, वैसे तो सेवन टू एट की जरूरत है, बट अगर एटलीस्ट इतनी नहीं ली है तो आप जो भी पढ़ रहे हो, जो भी आप अपनी लाइफ में कर रहे हो, उस पर आप फोकस ही नहीं कर सकते। फोकस नहीं करोगे तो क्या होगा, वो चीज रिपीटेड नंबर ऑफ टाइम्स बार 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 बढ़ती रहेगी या फिर अच्छे से नहीं होगी, आप अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाओगे। आपको खुद को लगेगा कि यार ये चीज मैं अच्छे से नहीं कर पा रहा हूं और थोड़े थोड़े देर में डीमोटिवेट होते चले जाओगे। तो फिगर आउट करना है अपना स्लीपिंग शेड्यूल, ये काफी इंपॉर्टेंट बात है बच्चों लोग, इसको ध्यान में रखना है। अपना स्लीपिंग शेड्यूल सबसे ज्यादा मेन प्रायोरिटी पे रखना है कि भाई मैं अगर 1 बजे सो रहा हूं तो मेरे को 7 बजे तक सोना ही सोना है, आराम से 6 घंटे की मिनिमम नींद, ये मैंने एटलीस्ट बोला है। वैसे तो 7 से 8 घंटा सोना चाहिए स्कूल लाइफ में, ज्यादा सो रहे हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, but minimum seven to eight hours सोना चाहिए, ठीक है। अब जो दूसरी चीज है बच्चों लोग, जो दूसरी मेन चीज है, write the agenda of your day. अब लिखने का मेन प्रोस्पेक्टिव क्या है या लिखने से होता क्या है, देखो ये जो लाइन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप किसी भी सक्सेसफुल पर्सन की कहानी, ऑटोबायोग्राफी पढ़ो या उसके बारे में थोड़ा पढ़ो, उसका जो मेन मोटिव है कि उसने रिटर्न में अपनी चीजें लिख के रखी हैं कि मेरे को लिख के रखना है कि हाँ ऐसे राइट करना होता है। कहने का मतलब है कि आपको जो भी दिन में करना है एटलीस्ट एक दिन का तो लिखो, फिर शाम को बैठो या अपने आप से पूछो कि कितना काम हो गया उस पर टिक करो। तो आप जब ऐसे 2 या 3 दिन में करोगे तो ऑब्वियसली पहले 50% होगा, फिर 60, फिर 70, फिर 80, फिर 90, आपका ऐसे बढ़ता चला जाएगा ग्राफ और आप अपने डेली लाइफ शेड्यूल में इंप्रूव करते चले जाओगे। जो भी आप किसी भी प्रोस्पेक्टिव फील्ड में हो तो आपको क्या देखना है कि भाई जैसे सपोज आज आप, आप उठे, उठ के थोड़ी बहुत एक्सरसाइज करी या नहीं भी करी, उठ के जस्ट सबसे पहले कि आज मुझे ये, ये पर्टिकुलर काम करने हैं, मेन 5 काम लिख लिए, 5 में से 3 हुए तो 2 क्यों नहीं हुए, उन 2 में जो मेरा टाइम वेस्ट हुआ मुझे आगे नहीं करना है। तो इस तरीके से हम अपने डेली लाइफ को इंप्रूव कर सकते हैं। ये जो टिप नंबर 2 है बच्चों लोग, ये काफी इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या करना है, जैसे ही आप लिखोगे ना तो आपका विजन क्लियर होगा कि हाँ भाई मुझे ये चीज करनी ही करनी है इस पर्टिकुलर डे में। अगर आप लिख ही नहीं रहे तो आपको यही नहीं पता है करना है क्या है। तो करना है क्या है तो किसी भी फ्रेंड ने बोला यार वहां चल लेते हैं, हाँ चल लेते हैं, वो मूवी देख लेते हैं, देख लेते हैं, तो आपका ये क्या हो रहा है, टाइम वेस्ट हो रहा है धीरे धीरे। और देखो टाइम क्या है, मैं हमेशा से एक बात बोलता हूँ, सबको बताता हूँ, आपको भी बता रहा हूँ, टाइम जो है ना बेटा, टाइम क्या है, time is more valuable, time is more valuable than anything else, than anything. देखो अगर आपके पैसे खर्च हो जाएं, अगर आपके थोड़ा मनी प्रॉब्लम है तो आप कमा सकते हो दोबारा से, है ना। अभी तो आप कमाने की स्टेज में नहीं हो, बट अभी किसी अपने बड़े भाई या पापा वापा से पूछना, पैसे चले जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हेल्थ में थोड़ी बहुत कमी हो जाती है तो वो भी सॉर्टेड आउट हो जाती है, बट अगर टाइम गया तो गया, वो वापस नहीं आ सकता। तो टाइम बहुत वैल्यूएबल है, तो इसलिए जो वाली लाइन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अपना एजेंडा रखो, लिख के रखो। लिख के रखने से क्या होगा कि जब आप नोट डाउन करोगे कि हाँ भाई ये वाला काम नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ, उसका रीजन लिखो, नेक्स्ट डे अपना टाइम वेस्ट मत करो, ठीक है बच्चे लोग। अब जो देखो तीसरा पॉइंट है बेटा लोग, तीसरा पॉइंट भी उतना ही इंपॉर्टेंट है, तीसरा पॉइंट भी इतना ही इंपॉर्टेंट है, eat healthily and do any physical activity. अब ये देखो, ये किसी भी प्रोस्पेक्टिव फील्ड से जनरल कर सकते हो आप, सिर्फ और सिर्फ स्पोर्ट्स पर्सन और जो फिजिकल एक्टिविटी करते हैं उन्हीं के लिए हेल्थी रहना जरूरी नहीं है, उन्हीं को सिर्फ फिजिकली फिट रहना जरूरी नहीं है। स्टूडेंट लाइफ में बहुत ज़्यादा जरूरी है। आप ऐसे समझो कि आपकी अच्छी खासी क्लासेस चल रही हैं, आप अच्छे से पढ़ रहे हो, आपको मजा आ रहा है, आपको आ रहा है मस्त सब समझ में, फिर आप पड़ गए बीमार, एक्स वाई जेड कोई भी फैक्टर हो सकता है, या तो आप बाहर घूमने गए या आपकी बॉडी सेंसिटिव है, है ना, आपको जो मौसम चेंज होने पे फ्लू हो गया, या आप जंक फूड खा रहे हो आपको लूज मोशन हो गए, या फिर पेट खराब हो गया, इनडाइजेशन हो गया, कोई भी एक्स वाई जेड चीज हो गई आपके साथ, तो क्या होगा कि वो जो गैप आ जाएगा, वो गैप आ गया ना, क्योंकि आप सिक हो, बीमार हो, तो आप उस टाइम पीरियड में कुछ कर नहीं सकते। तो अगर वो गैप आ गया तो आप लोगों से उस पर्टिकुलर गैप की वजह से पीछे हो गए। तो उसको ना आने देने के लिए हमें क्या करना है, हेल्थी खाना खाना है। ऑब्वियसली थोड़ा सा बोरिंग बात लगेगी ये, बट अगर आप इसे लाइफ लॉन्ग प्रोस्पेक्टिव की वजह से देखो, डेली डेली करो, ऑब्वियसली एकदम से चीजें नहीं आएंगी, एक चीट डे रख लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट अगर आप रेगुलरिटी में जंक फूड खा रहे हो या कुछ भी ऐसी चीज खा रहे हो जो आपको इम्पैक्ट करती है, मैं अगेन बोल रहा हूं कि अगर आपको इम्पैक्ट करती है तो वो मत करो। अगर आपको इम्पैक्ट नहीं करती, आपका डाइजेशन सिस्टम इतना अच्छा है कि आप बाहर का डेली पिज्जा खा सकते हो, मोमोज खा सकते हो, समोसे खा सकते हो, गो फॉर इट। अगर आपका डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छा है, आपकी बॉडी इंपैक्ट नहीं करती है, आपकी बॉडी को सफर नहीं होता है, बीमार नहीं पड़ते हो, तो करो, वरना मत करो। तो वरना क्या करो भाई, हेल्थी खाना खाओ। उसके बाद डू एनी फिजिकल एक्टिविटी। देखो स्टूडेंट लाइफ में अगेन मैं बोलूँ तो ये काम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, और कॉर्पोरेट लाइफ में भी जिनकी सिटिंग की जॉब होती है कि हाँ भाई बैठ के अपना लैपटॉप पे बस, है ना, तो अब उनके लिए क्या है फिजिकल एक्टिविटी, क्योंकि हमारी जो बॉडी है, जो हमारा डाइजेशन सिस्टम है कि हम कुछ खाना खाते हैं, वो जो वो खाना डाइजेस्ट होता है उसमें क्या प्रोसेस है कि हमें कुछ ना कुछ फिजिकल एक्टिविटी करनी पड़ती है। But due to this corona और ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म का सबका देखते हुए हमारा जो स्कूल लाइफ में भी फिजिकल एक्टिविटी होती थी, गेम वगैरह, स्कूल ही नहीं जा पा रहे हैं, तो फिजिकल एक्टिविटी बहुत मस्ट है। इसके लिए आप और कुछ ना करो तो एटलीस्ट 10 टू 20 मिनट्स वॉक कर लो, उतना सफिशिएंट रहेगा, बट वो डेली रेगुलरिटी में होना चाहिए। एक्सरसाइज आपको कोई पसंद है, आपको कोई स्पोर्ट्स पसंद है, आपको बहुत कोई फेवरेट स्पोर्ट्स है तो फिजिकल आउटडोर स्पोर्ट्स खेलो, इंडोर मत खेलो। इंडोर में या फिर जो पीसी पे गेम होते हैं उनका नेगेटिव इंपैक्ट ये होता है कि ऑलरेडी आप ज़्यादा स्क्रीन टाइम आपका बढ़ा हुआ है, आप ऑलरेडी इतना स्क्रीन देख रहे हो, फिर ऑनलाइन गेम खेलोगे तो आपकी जो आंखें हैं वो ज़्यादा जल्दी खराब होने का रिस्क रहता है। तो ये सारी तीन मेन बातें थी जो मेरे को आपको बतानी थी। आई होप कि आपको ये तीन मेन बातें सारे प्रोस्पेक्टिव, बड़े प्रोस्पेक्टिव से अटैच करके आप जब देखोगे और अपनी लाइफ में फुलफिल करोगे, अटैच करोगे, तो आपकी लाइफ में जो ये इंप्रूवमेंट है वो आ जाएगी 102%। तो अभी इस video को करते हैं रैप अप। इस video को रैप अप करने से पहले दो मेन बातें। देखो, हमारा ये टेलीग्राम चैनल है, इसको आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो ताकि ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोस और लेक्चर की और कंटेंट की वीडियोस आपके पास तक आते रहे, उनकी नोटिफिकेशन आते रहे। साथ ही साथ हमारा cbse स्पेशल के नाम से, साथ ही साथ हमारा cbse स्पेशल के नाम से इंस्टाग्राम का चैनल है, उस इंस्टाग्राम पे आपको क्विज और सारे के सारे एंटरटेनमेंट की चीजें मिलती रहेंगी, स्पेशली क्विज और कुछ फन फैक्ट्स और कुछ क्योट ऑफ द डे, ऐसा आपको उस पर कंटिन्यूटी में कुछ ना कुछ मिलता रहेगा, तो उसको भी फॉलो करो, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करो। सबसे मेन काम क्या करो, टेलीग्राम को ज्वाइन करो, इंस्टाग्राम को ज्वाइन करो, और ऑब्वियसली इस video को देखने के लिए बहुत बहुत थैंक यू। हमारा इस चैनल को सब्सक्राइब करो, शेयर करो as much as you can. All the बच्चे बेस्ट लो, ऑल द बेस्ट बच्चों, मिलते हैं एक नेक्स्ट video में। मैं आपका अपना physics buddy niteen Arya from cbse special, मिलूंगा एक जल्दी नेक्स्ट video में। ओके बच्चे लोग, बाय बाय।